तो गाइस पूरे देश में अभी इस बात पे बहस चल रही है कि स्कूल कॉलेजेस जो हैं वो अभी खोले जाने चाहिए या नहीं जाने चाहिए। वैसे गाइस पिछले 17-18 महीनों से स्कूल कॉलेजेस के हिस्ट्री में, एजुकेशन के हिस्ट्री में पहली बार इतना बड़ा शटडाउन हुआ होगा, लेकिन अभी भी बहस इसमें जारी है। एक्सपर्ट, मेडिकल एक्सपर्ट्स, डॉक्टर्स सब इसमें दो भाग में बटे हुए हैं। वैसे गाइस मैं आपको बता दूं कि एक बहुत बड़ा अपडेट निकल करके आया है और इस वीडियो को आपको इसलिए पूरा कंप्लीट देखना चाहिए क्योंकि अभी किसी राज्य ने स्पष्ट कह दिया है कि वो जो है अभी स्कूल्स ओपन नहीं करेंगे, इवन Term-1 के एग्जाम्स भी जो हैं वो ऑनलाइन होंगे। अब कहां हुआ है ये मैं आपको बताऊंगा। प्लीज अगर पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। गाइज अभी तक पूरे देश की अगर हम बात करें तो 9 राज्यों ने डिफरेंट क्लासेस का जो आप कह सकते हैं कि स्कूल्स को उन्होंने ओपन किया है, काफ़ी हड़बड़ी के साथ में ओपन हुआ है ये कहा जा सकता है। जहां एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया कह रहे हैं कि स्कूल खोले जाने चाहिए क्योंकि अगर वैक्सीनेशन का वेट करेंगे तो अभी 8-9 महीना का इंतजार करना पड़ेगा। वहीं मेदांता के सीनियर डॉक्टर डॉक्टर नरेश त्रेहान, उनका कहना है कि अभी इतनी हड़बड़ाहट किस चीज़ की है, अभी रुक करके खोला जाए, बच्चों को वैक्सीनेट किया जाए, सिर्फ टीचर्स को वैक्सीनेशन करने, वैक्सीनेट करने से ही आ, काम नहीं चलने वाला। लेकिन गाइज अभी अभी एक बड़ा अपडेट निकल करके आया है Himachal Pradesh से। Himachal Pradesh में बहुत बड़ा अपडेट हुआ है। Himachal Pradesh के जो सीएम हैं, चीफ मिनिस्टर हैं श्री जयराम ठाकुर जी, उनकी अध्यक्षता में कैबिनेट की जो मीटिंग हुई उसमें यह फैसला लिया गया कि 6 SEPTEMBER से वहां पर स्कूल खोले जाने थे, तो अभी उसको नहीं खोला जाएगा। हालांकि Himachal Pradesh का शिक्षा विभाग जो है उन्होंने स्कूल खोलने का प्रस्ताव भेजा था, 50% कैपेसिटी के साथ भी भेजा था, कुछ अदर प्लान्स भी थे, लेकिन जिस तरह से कोविड के केसेस में उछाल फिर से देखने को मिला है उससे, और जिस तरह से डॉक्टरों की राय है कि भाई थर्ड वेव खासतौर पे स्टूडेंट्स, बच्चे, मतलब बच्चों के लिए खतरनाक ज़्यादा है, तो उसको ध्यान में रखते हुए Himachal Pradesh राज्य सरकार ने यह फैसला लिया है कि अभी स्कूल कॉलेजेस बिल्कुल भी नहीं खोले जाएंगे। इवन बहुत बड़ा अपडेट है, इवन फर्स्ट टर्म एग्जाम जो है क्लास 9 टू 12 का, वो एग्जाम भी ऑनलाइन लिया जाएगा। यानी कि ये कहा जा सकता है कि अभी, अभी जो है वो आप कह सकते हैं कि किसी भी हालत में अभी SEPTEMBER महीना अगर फर्स्ट टर्म का एग्जाम भी वो ले ले रहे हैं ऑनलाइन वे में, तो इसका मतलब अभी Himachal Pradesh स्कूल नहीं खोलेगा। कुछ और भी राज्यों के गाइज हमारे पास में अपडेट्स आ रहे हैं, लेकिन अभी मैं वो अपडेट्स नहीं दूंगा, ठीक है। जैसे ही हमारे पास कंफर्मेशन आ जाएगा तब हम आपको अपडेट देंगे। लेकिन आप हमें ज़रूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि स्कूल कॉलेजेस अभी खुलने चाहिए या अभी वेट करना चाहिए, ऑनलाइन क्लासेस को हमें और स्ट्रॉन्ग करना चाहिए ताकि बच्चों को खतरे में ना डाला जाए। लेकिन ये भी ज़रूरी है कि भारत की शिक्षा व्यवस्था कहीं चरमरा ना जाए, कहीं टूट ना जाए, तो ऐसा कुछ हो जिससे कि ये जो स्कूल हैं, भले ही वो सरकारी हों या प्राइवेट हों, उन वो उनकी बुनियादी जो बेस है वो भी रहे और जो स्टूडेंट्स, पेरेंट्स, गार्जियंस जो हैं वो सब भी सेफ रहें। तो गाइज इस पे आपका व्यूज हमें जरूर चाहिए और प्लीज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। पूरे यूट्यूब पे सबसे ऑथेंटिक अपडेट जो है वो हम देते हैं। And yes, once again I am repeating कि क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक के लिए हर सब्जेक्ट के, हर स्ट्रीम के जो भी नोट्स हैं, MCQs हैं, हैंड रिटन नोट्स हैं, वो हम आपको हर साल की तरह, हर सेशन की तरह इस बार भी आपको प्रोवाइड करा रहे हैं और वो भी बिल्कुल फ्री में, फ्री ऑफ कॉस्ट। एक्सपर्ट्स इस नोट्स पे काम कर रहे हैं, मैं खुद इस पे काम कर रहा हूं, ठीक है। तो बहुत बड़ा आपको नोट्स मिलने वाला है, बस बने रहिए हमारे साथ में और जितने वीडियोस हम स्ट्रैटेजिकल वीडियोस हम डाल रहे हैं उनसे आपको फायदा जरूर होगा, तो उन वीडियोस को जरूर देखिएगा। बने रहिए मेरे साथ में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is all from my side. जय हिंद, जय भारत।